Hello friend, welcome to Mamta Mishra and cooking. Friend, आज नवरात्रि स्पेशल में मैं मसाला डोसा बनाने जा रही हूँ। अरे अरे, ऐसा कुछ नहीं है, ये भी व्रत में खाने वाली चीज़ों से ही बनेगी। sama ke chawal मालूम है ना, वो व्रत में खाया जाता है, बस उसी का मसाला डोसा और नारियल की चटनी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। डोसा बनाने के लिए हम लोग सबसे पहले बेटर तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने जो कटोरी दिखाई ना, इस कटोरी से नाप करके मैं दो कटोरी सामा का चावल ले रही हूँ। और इसी कटोरी से नाप करके देखिए, सामा का चावल ले लिया। अब इसी कटोरी से नाप करके पौना कटोरी में साबूदाना लूँगी। साबूदाना और इसको दोनों को मिक्सी के जार में पीस के पाउडर बना लूँगी इस तरह से। अगर आपका पाउडर मोटा हो तो आप चाल लीजिएगा। हम एक बर्तन में निकाल लेंगे और इसमें हम लोग जिस कटोरी से सामा का चावल नापा था ना, उसी कटोरी से पाँच कटोरी पानी नाप कर डालेंगे। सीधे डबल, जितना वो था उसके सीधे डबल हम डाल रहे हैं। और इसको हम थोड़ा सा नमक भी इसमें ऐड कर देंगे और इसको अच्छी तरह से मिला करके इसको ढक करके आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। और जब तक ये ऑब्ज़र्व करता है ना पानी, तब तक हम मसाला बना लेते हैं। मसाला के लिए एक उबला हुआ आलू लिया है, उसको हाथ से स्मैश कर लिया है। और ये हमने थोड़े से आमचूर पाउडर लिए हैं, जो कि व्रत में आम का है इसलिए खाया जाता है। और ये हम लोगों ने काली मिर्च लिया है और ये हम लोग नमक लिए हैं। ये हम जीरा पाउडर है, जीरा अगर आप व्रत में नहीं खाते तो आप अवॉइड कर सकते हैं। ये मूंगफली के दाने हैं, थोड़े से ले लिए हैं। ये हरी मिर्च है, दो तीन कट कर लिया है। ये जीरा है, अगर व्रत में आप जीरा नहीं खाते तो जीरा पाउडर और जीरा अवॉइड कर सकते हैं। ये टमाटर है और ये कड़ी पत्ता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मसाला बनाना। मसाला बनाने के लिए एक कढ़ाई में हम लोग घी लेंगे, एक से डेढ़ चम्मच। उसमें मूंगफली के दाने डाल करके उनको भून लेंगे। एक या दो मिनट लगेगा, मूंगफली के दाने भून जाएंगे। आप इसको निकाल लीजिए और वो घी रहने दीजिए, उसी में हम मसाला बनाए बनाएंगे। तो अब इसमें हम जीरा डाल रहे हैं। जीरा को एक एक या दो मिनट में जब जीरा तड़कने लगे तो उसमें हम हरी मिर्च डाल देंगे। आ, हरी मिर्च डाल करके एक या दो मिनट तक उसको भी पकने देंगे और उसके बाद हम लोग इसमें करी लीव्स डालेंगे। अब हम लोग इसमें थोड़े से टमा जब ये दो तीनों पकने लगे ना, तब इसमें थोड़ा सा टमाटर डाल देंगे हम और टम, टमाटर को अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। जब ये एक या दो मिनट के अंदर टमाटर भी पक जाएगा, मतलब थोड़ा सा सॉटेड हो जाएगा, तब आप इसमें आलू जो पोटैटो मैंने मैश करके रखा था ना, वो पोटैटो आप इसमें डाल दीजिए और इन सबको अच्छी तरह से भूनिए। एक से दो मिनट लगेगा इनको भूनने में। अब आप इसमें नमक ऐड कर दीजिए। हाफ टेबल स्पून मैंने नमक लिया है, आप अपने स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लीजिएगा।
और ये मैं जो जीरा पाउडर था वो मैंने डाल दिया है, ये भी हाफ़ टेबल स्पून ही था। ये काली मिर्च ज़रा सा, ये वन फोर्थ कप, वन फोर्थ चम्मच होगा, तो उतना मैंने वो डाल दिया है। और अब इसको अच्छी तरह से एक मिनट तक फिर से भूनेंगे ताकि मसाले जो हैं अच्छी तरह से आलू के अंदर मिक्स हो जाए। अब मैं इसमें मूंगफली के जो दाने हैं ना वो डाल रही हूँ। आप चाहिए तो छिलके भी डाल सकते हैं या ऐसे भी डालेंगे अच्छा लगता है, आप डाल दीजिएगा जैसे भी आपको ठीक लगे आप डाल सकते। एक से दो मिनट तक इसको भूनेंगे। अब इसमें हम लोग ये अमचूर पाउडर है ना वो, वो भी हाफ़ टेबल स्पून ही मैंने डाला है। अब इसको अच्छी तरह चला करके तीन से चार चम्मच तक आप पानी इसमें ऐड कर लीजिएगा, इससे ज़्यादा पानी मत ऐड कीजिएगा, तीन चार चम्मच। और इसको फिर अच्छी तरह से एक बार चला लीजिए और फिर इसको ढक करके या लीड लगा करके इसको तीन चार मिनट तक छोड़ दीजिए। तीन चार मिनट के बाद हम चेक करेंगे। अब देखिए ये बिल्कुल बन के रेडी हो गया है। इसमें धनिया डाल करके, धनिया पत्ता डाल करके इसको आप गैस के नॉब को बंद कर दीजिए। एक बार चला लीजिए और गैस के नॉब को बंद कर दीजिए। अब ये बिल्कुल रेडी हो गया है खाने के लिए। अब चलिए हम लोग चटनी का प्रिपरेशन करते हैं। चटनी के लिए हम लोगों ने दो तीन हरी मिर्च ली है, थोड़ा सा धनिया लिया है और गड़ी का ऊपर का ब्लैक वाला पार्ट निकाल करके कच्चा गड़ी का, और उसको हम लोग छोटे-छोटे टुकड़े में कट कर लिए हैं। और साथ में थोड़ा सा नमक भी ऐड कर देंगे। नमक आप अपने स्वाद अनुसार ही डालिएगा। इसमें वैसे चटनी में कम ही नमक अच्छा लगता है, थोड़ा मीठा मीठा अच्छा लगता है, तो आप नमक कम उसी हिसाब से डालिएगा। और बस अब इसको थोड़ा सा पानी ऐड कर करके आप एक बारीक सा पेस्ट बना लीजिए। सॉरी, मैं मूंगफली डालना भूल गई थी। मूंगफली भी चटनी में बहुत ज़रूरी होता है, तो मूंगफली को मैंने रोस्ट कर लिया है। और रोस्ट कर कर के इस मूंगफली को भी थोड़ा ठंडा करूँगी और ठंडा करके मिक्सी के जार में वापस से इस मूंगफली को छील के डाल दूँगी। अब इसको पीस लूँगी। अब देखिए ये बारीक पेस्ट बन के रेडी हो गया है। अब इस चटनी को, चटनी बन के रेडी हो गया है। अब इसको तड़का दे देते हैं। इसके लिए हाफ़ टेबल स्पून के करीब घी लिया है मैंने। और जब घी अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो इसमें हम थोड़ा सा जीरा ऐड करेंगे। अगर आप व्रत में जीरा नहीं खाते तो जीरा अवॉइड कर सकते हैं, डायरेक्ट कड़ी पत्ता डाल दीजिएगा, पर मैं थोड़ा सा जीरा डाल के ही बनाऊंगी। तो थोड़ा सा जीरा डालिए और फिर कड़ी पत्ता डाल करके इसको थोड़ा सा बस इसको चटकने दीजिए। और जब ये चटकने लगे और जीरा थोड़ा सा रेडिश होने लगे तो बस गैस का नॉब बंद कीजिए और इसको चटनी में डाल दीजिए। ये हो गई हमारी तड़का, चटनी को तड़का देना कंप्लीट हो गया।
अब अगर आपको थोड़ी पतली चटनी चाहिए तो थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको पतला कर लीजिए, नहीं तो अगर ऐसा ही खाना पसंद करते हैं तो ठीक है। अब दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर दीजिए, चटनी बन के रेडी हो गई है। चलिए अब डोसा बनाते हैं। इसके लिए नॉन स्टिकी लिया है, इसको थोड़ा सा घी से मैंने ग्रीस कर लिया और इस बेटर को जो मैंने बेटर बनाया था ना, आधा घंटा के लिए सेट करने के लिए छोड़ दिया था, उसमें से ले करके चम्मच में ले करके मैं इसके ऊपर फैला रही हूँ। इसको चम्मच के पहनने से फैलाने की कोशिश मत कीजिएगा, बस ये इतना पतला रहता है कि खुद ही फैल जाता है चारों तरफ। और लोहे के भी ये में आपको थोड़ा घी ज़्यादा डालना पड़ेगा, नॉन स्टिक है तो थोड़ा घी कम लग रहा है। और ऐसे ही आप बना लीजिए डोसा तीन मिनट तक। अब इसको दो तीन मिनट तक कुक होने देंगे। ये जो सामा का चावल होता है, इसको सामक का चावल भी कहते हैं। इसमें फ़ाइबर बहुत होता है, जो कि पाचन में बहुत अच्छा होता है। व्रत में लंबे समय तक लगता है कि पेट भरा भरा सा है, ब्लड शुगर को कंट्रोल रखता है। और जो नारियल है ना, कच्चा नारियल, ये anti bacterial, anti fungal, anti viral होता है, तत्व होते हैं इसमें, जो हमारा संक्रमण के बचाव में मदद करता है। इसमें ट्राइग्लिसराइड होता है, जो कि फैट को तेज़ी से बर्न करता है, भूख को दबाता है, जिससे वेट लॉस में मदद मिलती है। तो इस तरह से ये बहुत ही फ़ायदेमंद भी है और स्वास्थ्य के लिए भी अच्छा है और टेस्ट भी इसका बहुत अच्छा होता है। और इसी तरह से मैंने दो डोसा बना के रेडी कर लिया है। इसको आप एक से दो मिनट तक ही पकाइएगा, एक दो मिनट, और आँच को स्लो रखिएगा, ज़्यादा तेज़ रखने की ज़रूरत नहीं है। बस देखिए ये बन के रेडी हो गया हमारा डोसा। अब इसको प्लेट में लगाते हैं। ये देखिए ये चटनी है और ये सब्जी है हमारा आलू वाला, और ये डोसा है। देखिए देखने में ही इतना सुंदर लग रहा है, तो खाने में तो बहुत ही अच्छा लगेगा ही। आप इसको ज़रूर से ट्राई कीजिए। ये नॉर्मल दिनों में जो हम मसाला डोसा खाते हैं ना, उससे टेस्ट में ज़रा भी कम नहीं है। मैं एक बाइट भी आपको लेके दिखा रही हूँ। तो इस नवरात्रि आप इसको ज़रूर से ट्राई कीजिए और ये बहुत यमी लगता है। अगर आपको हमारा रेसिपी, हमारी चैनल पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और पास के बेल आइकन पर दबा दीजिए, जिससे न्यू नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। Thank you.